नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सागर, आप देख रहे हैं इंडियन TRANSPORT TOUR चैनल को। आज के वीडियो में हम देखेंगे BHARAT BENZ की 1014 रेफ्रिजरेटर ट्रक। ये बेसिकली कोडाई चीज़ की गाड़ी है। यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रंट में इसको स्टाइलिंग काफ़ी अच्छे से की गई है। यहाँ पर इसका फ्रंट हैलोजन हेडलैम्प है, क्रिस्टल क्लियर स्टाइल में आता है इसका हैलोजन हेडलैम्प, और उसी के साथ आपको इंडिकेटर्स मिलेंगे। फ्रंट में इन्होंने फॉग लैम्प लगा कर लिए है। कम्प्लीटली गाड़ी को पेंट किया गया है येलो और वाइट कलर में, एक चीज़ को दर्शाने के लिए। ये गाड़ी मिल्क वैन कैटेगरी में आती है और इसको बेसिकली चीज़ ट्रांसपोर्ट के लिए यूज़ किया जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो BHARAT BENZ की खूबसूरत बैचिंग है, उसी के साथ साथ फ्रंट ग्रिल और काफ़ी शानदार लगती है गाड़ी। यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रंट अंडर आर्म प्रोटेक्शन के लिए ये गार्ड दिया गया है, काफ़ी हेवी काम है। इस साइड में आप देख सकते हो यहाँ पर कपलिंग के लिए जगह दी गई है, यहाँ से टोइंग कर सकते हो आप इस गाड़ी को। और यहाँ पर आप देख सकते हो कम्प्लीटली शानदार गाड़ी आपको दिखती है। यहाँ पर ग्रैब हैंडल मिलता है आपको कांच साफ करने के लिए। अगर आपकी हाइट छः फीट है तो आप ऐसे नीचे खड़े रहकर भी गाड़ी साफ कर सकते हो कांच वगैरह। यहाँ पर BHARAT BENZ 1014 की बैचिंग दी गई है। इसमें आपको 140 एचपी का इंजन मिल जाता है जो काफ़ी शानदार है। यहाँ पर आप देख सकते हो टायर काफ़ी शानदार दिए गए इसमें, आप देख सकते हो टायर रेटिंग आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। उसी के साथ आप यहाँ पर देखें तो गाड़ी की जो क्वालिटी है काफ़ी मजबूत है और ये काफ़ी यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपका साइड इंडिकेटर है और उसके साथ साथ इसका जो कैबिन है वो डे कैबिन है। इसमें आपको स्लीपर कैबिन का ऑप्शन नहीं मिलता है, ये सिर्फ डे कैबिन में अवेलेबल है। सिटी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए गाड़ी काफ़ी बढ़िया होगी। यहाँ पर आप देख सकते हो अपर मार्कर लैंप यहाँ पर लगा हुआ है और रियर साइड में आप देख सकते हो यहाँ पर इसके पीछे इसका एयर इनटेक है, यहाँ से गाड़ी हवा खींचती है अंदर इंजन के कंबशन के लिए। और उसी के साथ आप यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी शानदार इसका एयर इनटेक है। इसी के नीचे आप देख सकते हो यहाँ पर एड ब्लू की टैंक है ए सी आर फिल्टर के साथ। और यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें anti theft diesel fuel tank लगा हुआ है। काफ़ी अच्छे से प्रोटेक्शन किया गया है गाड़ी को और बॉडी बिल्डिंग भी काफ़ी शानदार हुई इसमें, आप देख सकते हो इसमें। अभी इस गाड़ी के गियर बॉक्स का काम चल रहा था तो ये गाड़ी अभी अंडर ब्रेकडाउन कंडीशन में है, पर आपको मैं गाड़ी दिखा रहा हूँ। तमिलनाडु की गाड़ी है भैया, तो तमिलनाडु में कोडाई चीज़ का बहुत बड़ा नाम है, तो आपके लिए खास मैं गाड़ी दिखा रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो एडिशनल टूल बॉक्स दिए गए हैं, यहाँ पर मार्कर लैंप्स भी लगे हैं साइड में। रियर साइड में आप देख सकते हो कम्प्लीटली सील्ड कोडाई चीज़ का ये आपको कंटेनर या रेफ्रिजरेटर कंटेनर आपको यहाँ पर दिख जाएगा और काफ़ी बढ़िया लगती है गाड़ी, पीछे से भी काफ़ी शानदार है। इसमें ग्रॉस व्हीकल वेट की बात कर ले तो इसका 10,600 किलो का ग्रॉस व्हीकल वेट है, टेन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के जीज। यहाँ पर आप देख सकते हो रियर में बम्पर काफ़ी शानदार लिया गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हो इसके BHARAT BENZ के tail lamp T N fifty seven Tamil Nadu की गाड़ी है, बहुत ही ज़बरदस्त है, शानदार है। यहाँ पर चढ़ने के लिए सीढ़ी है और ये देखिए आपका रेफ्रिजरेटर कंटेनर कम्प्लीटली सील्ड है। और इस साइड में आप देखें तो काफ़ी अंदर है गाड़ी की बॉडी काफ़ी अच्छे से सेट की गई है।
व्हील्स के बाहर नहीं है, व्हील्स के अंदर ही बॉडी एक एक जैसी बॉडी बनाई गई है। यहाँ पर आप देख सकते हो, इसमें कम्प्लीटली आप देख सकते हो कि कम्प्लीटली सारा का सारा जो काम है काफ़ी बढ़िया हुआ है। इस गाड़ी की खासियत है कि ये सिटी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए काफ़ी बढ़िया होगी। यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो प्रॉपर शाफ्ट है वो अभी निकाला गया है इसकी, क्योंकि इसका gear box under breakdown condition में है। यहाँ पर बैटरी बॉक्स वगैरह और यहाँ पर आप देख सकते हो गाड़ी का जो सब कुछ यूनिट है, एसी यूनिट का जो कंट्रोल है अंदर का रेफर यूनिट का, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ से चढ़ने के लिए सीढ़ी और यहाँ पर आपका गाड़ी का रेफर यूनिट है। इसी कारण गाड़ी का जो अंदर का तापमान होता है वो बहुत कम रहता है और ये बेसिकली मिल्क औषधि वगैरह के लिए यूज़ की जा सकती है, पर ये बेसिकली गो चीज़ या मतलब चीज़ के लिए भी यूज़ करती है इस गाड़ी का। और आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से गाड़ी का लुक उभर कर आता है। काफ़ी शानदार लगती है भारत बेंज टेन फोर्टीन और डिस्ट्रीब्यूशन के लिए काफ़ी बढ़िया हो सकती है। अगर आप चाहे तो आप ये गाड़ी भी ले सकते हो। दोस्तों अब इस गाड़ी के इंटीरियर की बात कर लेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो, अभी मैं इसके इंटीरियर में एक्सेस करूँगा। यहाँ से इसका डोर हैंडल मैंने खोल दिया और यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी शानदार स्पेशियस केबिन आपको यहाँ पर मिलता है। यहाँ पर आप देखें तो इसके डोर भी काफ़ी अच्छे से खुलते हैं। इस साइड में आपको मैनुअल विंडोज़ का ऑप्शन है, पावर विंडो का ऑप्शन भी आपको इसमें मिलता है। और इसी के साथ साथ आप यहाँ पर देख सकते हो इसके सीट्स भी काफ़ी अच्छे हैं, हाइट भी काफ़ी अच्छी दी गई है, सिटिंग पोस्चर, हेडरूम टे और लेग रूम काफ़ी अच्छा दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो ग्लो बॉक्स वगैरह भी अच्छे से अरेंज किया गया है। और आप यहाँ पर देख सकते हो कम्प्लीटली एसी की यूनिट दी गई है। यहाँ पर इसका सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आप देख सकते हो कम्प्लीटली। और ये डे कैबिन है, इसमें स्लीपर कैबिन का ऑप्शन नहीं आता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे से माउंट किया गया है एसी को भी।
सो गाइस ये एसी गाड़ी है तो यहाँ पर आप देख सकते हो। इसमें ये जो पार्ट है ना, वो टेप नहीं है, ये कैरियर कंपनी का एसी का जो अंदर का जो कंट्रोल है रेफ्रिजरेटर का तो वो ये कंट्रोल है। यहाँ पर आप देख सकते हो कम्प्लीटली मतलब आपका कौन सा प्रोडक्ट है, क्या आपने गाड़ी में रखा है, उसके हिसाब से एडजस्टमेंट होती है। यहाँ पर आप एसी का काम देख सकते हो, एसी वगैरह गाड़ी में है। ये भारत बेंज की फोर स्पोक स्टेयरिंग है। इस साइड में आप देखें तो आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, कॉमन है सभी गाड़ियों में, पर आप देख सकते हो ये डे कैबिन स्टाइल में है, टेन फोर्टीन भारत बेंज की प्राइम प्रोडक्ट में से एक ही गाड़ी।
दोस्तों इस गाड़ी के माइलेज की बात कर ले तो इस गाड़ी का माइलेज आपको पाँच से छः किलोमीटर प्रति लीटर का ये माइलेज आपको दे सकती है। और उसी के साथ साथ इस गाड़ी की कीमत की बात कर ले तो इस गाड़ी की कीमत आपको 12.67 लाख से शुरू होती है चेसिस कैबिन ऑप्शन के साथ। दोस्तों अगर आप इसमें रेफ्रिजरेटेड वैन ऑप्शन लेते हो तो इसमें आपको चार से पाँच लाख रुपए ज़्यादा पे करने पड़ते हैं, क्योंकि इसका जो एसी यूनिट होता है वो थोड़ा महंगा होता है। और उसी के साथ अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नहीं चैनल को सब्सक्राइब करें। यही पर रुकते दोस्तों, फिर वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, बाय बाय।